नमस्कार। ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ व्रत वाली आलू की टिक्की। ये इतनी बढ़िया बनती है और आपसे कोई भी व्रत में ले सकते हैं, चाहे अभी सावन का महीना आने वाला है, अभी गौरी व्रत और जय पार्वती व्रत चल रहे हैं, महाशिवरात्रि का, एकादशी, नवरात्रि, सभी व्रत में आप ये आलू टिक्की बनाकर खा सकते हैं। तो यहाँ पर उसके लिए मिक्सर जार में आपको डालना है एक बड़ा चम्मच साबूदाना और इसके अंदर कुछ भी नहीं डालना है, बस इसे ढककर अच्छे से पीस लेना है। यहाँ पर देखिए साबूदाना को पीसने के बाद एक इस, इस तरह से हो जाएगा एकदम पाउडर की तरह। अब यहाँ पर मैंने ले ली है दो उबले हुए आलू, इसे हमें छील लेना है। और ये जो टिक्की इतनी बढ़िया लगती है ना, अगर ये व्रत में मिल जाए तो और क्या ही चाहिए। अगर व्रत नहीं हो भी होगा ना तो भी आपको खाने का मन करेगा। ये इतनी टेस्टी और सिंपल वे से बनती है और व्रत में तो वैसे भी ज़्यादा मसाले नहीं खाए जाते हैं, तो बहुत ही कम मसालों में से बनाई जाती है ये। तो देख सकते हैं इस तरह से मैंने दो उबले आलू लिए थे, इसे मैंने अच्छे से छील लिया और इसे हम ग्रेट कर लेंगे, यानी कि कद्दूकस कर लेंगे। तो दोनों आलू को इसी तरह से कर लेंगे और ये काफ़ी आसानी से टिक्की बन जाती है। आप देखेंगे आपको लगेगा ये तो बस अभी मैं बना लूँ, इतनी फटाफट से बन जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसी तरह से मैंने ये दोनों आलू को ग्रेट कर लिया और ज़्यादा मसाले भी नहीं, ज़्यादा इंग्रेडिएंट भी नहीं। तो बस अच्छे से इसे ग्रेट करने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ये पीसे हुए साबूदाना। साबूदाना डालने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पीसी हुई चीनी एक चौथाई चम्मच जितनी। इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच जितना काली मिर्ची पाउडर और ये आधा नींबू का रस। तो इससे नींबू के रस से ना काफ़ी चटपटा स्वाद आता है और नींबू का रस आप व्रत में ले सकते हैं। जो पीसी हुई चीनी है वो ज़रूर ऐड कीजिएगा, उससे काफ़ी बढ़िया स्वाद आएगा। पर अगर आपको नहीं डालनी है तो आप ना डालें, अच्छे से मिला लीजिए। यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि मैंने नमक क्यों नहीं डाला, मैं व्रत में नमक नहीं खाती हूँ। अगर आप खाते हैं तो आप डाल सकते हैं। और अगर आप गौरी व्रत या फिर जया पार्वती व्रत में ये बना रहे टिक्की तो आप नमक बिल्कुल भी नहीं डालिएगा, क्योंकि उसमें तो नमक वैसे भी नहीं खाया जाता है। और अगर आप कोई और व्रत में ऐसे बना रहे हैं तो उसमें तो अगर आप खाते तो व्रत वाला नमक डाल सकते हैं। मैंने नहीं डाला है क्योंकि मैं व्रत में नमक नहीं लेती हूँ। तो बस अच्छे से इन सभी को हमें इस तरह से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं और पीसी हुई चीनी से ना एकदम चटपटा स्वाद आता है और थोड़ी सी ही डालनी है तो मिठास नहीं आएगी, पर फिर भी अगर आपको नहीं डालनी है तो कोई बात नहीं। अच्छे से मिलाने के बाद थोड़ा सा इस तरह से ले लेंगे और इसे टिक्की का शेप दे देंगे। तो ये टिक्की है ना थोड़ी सी मोटी ही अच्छी लगती है, ज़्यादा पतली करने जाएँगे ना तो वो एक अच्छा मज़ा नहीं आता और दिखने में भी इतनी बढ़िया नहीं लगती है। तो थोड़ी सी मोटी कीजिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से टिक्की बना ली है। अब इसके ऊपर मैं लगा ली एक काजू का टुकड़ा। अब आप चाहें तो ये काजू का टुकड़ा लगाएँ, वरना कोई बात नहीं। पर ये काजू बीच में जब ये सिक जाता है ना, जब ये फ्राई हो जाता है, इतना बढ़िया लगता है ना, तो ज़रूर ऐड लगाइएगा। पर अगर आपको नहीं लगाना है तो कोई बात नहीं, बस टिक्की तैयार है।
तो इसी तरह से मैंने ये सारी टिक्की तैयार कर ली है और आप देखिए कितनी बढ़िया लग रही है और हल्की सी मोटी रखिएगा, इस बात का ध्यान रखिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारी टिक्की तैयार कर ली है और टोटल इसमें से मेरी पाँच टिक्की बनी है इतने मिश्रण में से। अब आप चाहें तो इसे ज़्यादा तेल में फ्राई कर सकते हैं, यानी कि उसे कहते हैं डीप फ्राई। और अगर आपको मेरी तरह कम तेल में इसे फ्राई करना है तो उसे कहते हैं शैलो फ्राई। कम तेल में भी ये काफ़ी आसानी से हो जाती है। तो पैन में मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया और इसे अच्छे से गर्म होने देंगे, वही स्वाद आएगा। पर आप चाहें तो इसे डीप फ्राई यानी कि ज़्यादा तेल में भी कर सकते हैं। तो बस जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो इस तरह से ये टिक्की रख देनी है और अच्छे से इसे पकने देना है। जैसे ही पक जाए तो इस तरह से इसे पलटते जाएं और इसे दोनों तरफ से आपको अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो ये बहुत ही आसानी से बन गई, आपने देखा ही, इसमें बिल्कुल भी ऐसा नहीं हुआ कि ये ज़्यादा मसाले हैं, ज़्यादा तेल है। तो बस दोनों तरफ से अच्छे से ये कुरकुरी हो जाए ना तब तक कीजिएगा। तो देख सकते हैं थोड़ी सी मोटी है ना तो दिखने में भी बढ़िया लग रही है और खाने में भी काफ़ी मज़ा आ जाता है। और इसके साथ कोई भी चटनी वटनी की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही खाने में इतनी टेस्टी लगती है ना। और देखिए काजू जो ये फ्राई हो जाता है ना हल्का सा, तो खाने में बहुत बढ़िया लगता है। पर अगर आपको नहीं लगाना है तो कोई बात नहीं। तो इस तरह से मैंने ये सारी जो टिक्की है उसे फ्राई कर ली और देखिए कितनी बढ़िया, कितनी कुरकुरी लग रही है। लीजिए तैयार है ये व्रत में खाने वाली टिक्की। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। आपने देखा ही कितनी आसानी से बन गई, बहुत ही कम मसालों में से, कम तेल में से। और आप इसे कोई भी व्रत में ले सकते हैं, ज़रूर ट्राई कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.